हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बच्चों की परवरिश को लेकर बात करेंगे कि कैसी बच्चों की परवरिश करनी चाहिए। देखिए, बच्चे वही सीखते हैं जो आप करते हैं या फिर बच्चे वही सीखते हैं जो आप कहते हैं। अधिकतर माँ बाप जो होते हैं वो सोचते हैं कि हमने बच्चे को खाने पीने के लिए, ओढ़ने पहनने के लिए या फिर रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें होती हैं वो हमने पूरी कर दी हैं और वो सोचते हैं कि हमने अपना दायित्व जो है पूरा कर लिया। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। बच्चों को अच्छे संस्कार देना भी परवरिश में ही आता है। तो हमें बच्चों को अच्छे संस्कार भी देना चाहिए जिससे वह आगे चलकर एक जिम्मेदार व आत्मनिर्भर बन सके। आइए देखते हैं हमें बच्चे की परवरिश किस तरह करनी चाहिए। बच्चों को अनुशासन में रहना सिखाएँ। जैसे देखिए, बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है उसको उसी हिसाब के नियम की आदत डालें। ये कहकर कि बच्चा अभी छोटा है, जब बड़ा होगा जब सीख जाएगा, ये आदत जो है ख़राब होती है। इससे आगे चलकर आपको परेशानी हो सकती है। उन्हें शुरू से ही धीरे धीरे अनुशासन में रहना सिखाएँ। जबकि कुछ माता पिता की आदत होती है कि बच्चों को छोटी छोटी बात पर वह रोका टोकी करते हैं, निर्देश देते हैं कि ऐसा मत करो, ऐसा करो, और उनके ना समझने पर बच्चों को जो है मारने लगते हैं या फिर डांटने भी लगते हैं। ये तरीका भी बहुत गलत होता है। वे अभी छोटे हैं, आपका बार बार बच्चे को मारना, डांटना या फिर रोकना यह यह बच्चे को जो है ज़िद्दी बना सकता है। तो बच्चे को आपको जो कुछ भी बताना है, सिखाना है, बच्चे को सब कुछ प्यार से समझाइए, प्यार से उनको बताइए। इससे बच्चा अच्छे से भी सीखेगा और खुश होकर भी सीखेगा। अपने बच्चों को आत्मनिर्भर बनाएँ। देखिए, बच्चा जब छोटा होता है तो उन्हें अपने छोटे छोटे फैसले खुद लेने दीजिए। जैसे कि उन्हें डांस क्लास ज्वाइन करनी है या फिर जिम जाना है या कराटे क्लास लेनी है, जो बच्चे का मन करे उनको करने दीजिए। इससे क्या होगा कि आगे चलकर उनको फैसले लेने में आसानी होगी। जैसे उनको क्या जॉब करनी है, आगे चल के कौन से सब्जेक्ट लेने हैं, कौन सी फील्ड में उनको जाना है। तो आप बचपन में ही उनको छोटे छोटे फैसले लेने देंगे तो आगे चलकर वो अच्छे से अपने फैसलों को ले सकेंगे और सही फैसले ले सकेंगे। आपके इस तरीके से बच्चों को निर्णय लेने की क्षमता का विकास होगा और आगे भविष्य में वह अपनी चुनौतियों का डट कर सामना कर कर पाएँगे। बच्चों के साथ समय बिताएँ। देखिए, यह बहुत ज़रूरी है कि माता पिता को बच्चों के साथ टाइम ज़रूर बिताना चाहिए, लेकिन ये प्रॉब्लम उन माता पिता के साथ ज़्यादा आती है जो कि वर्किंग पेरेंट्स होते हैं। तो ऐसे पेरेंट्स को जो है वीकेंड के दिन अपने बच्चों के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड करना चाहिए और वीकेंड वाले दिन बच्चों को अच्छे से बैठ के बातें करें, उनके साथ खेलें, उनके साथ पेड़ पौधे लगाएँ या फिर जैसे भी करके बच्चों के साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपना बिताएँ। इससे बच्चे जो है आपसे खुलकर बात कर पाएँगे। उनके साथ दोस्ताना व्यवहार करें। देखिए, अब वो टाइम नहीं रहा जो कि पहले होता था कि जो माता पिता ने कह दिया वो वही सही होता है। अब बच्चों का अब समय बदल गया है, हर बच्चे का अपना एक नज़रिया होता है। देखिए, अगर माँ बाप जो है ज़ोर ज़बरदस्ती करके डांट के बच्चे के साथ रहता है तो उससे बच्चा जो है माँ बाप से दूर चला जाता है। तो इस तरह आपको बच्चे के साथ नहीं रहना है, बच्चे के साथ आपको दोस्त बनकर रहना होगा जिससे कि बच्चे आपको समझे और बच्चे आपसे बातें करें और अपनी हर चीज़ आपको खुलकर बताएँ।
बच्चों को ज़िद्दी ना बनने दें। देखिए, कुछ पेरेंट्स की आदत होती है कि हर मांग बच्चे की जो है पूरी करते हैं, जिससे कि आगे चलकर वो ज़िद्दी बन जाते हैं, उनको वो चीज़ चाहिए ही होती है। धीरे धीरे उनकी आदत बन जाती है कि उनको हर चीज़ चाहिए होती है जो वो मांगते हैं। लेकिन आपको बच्चे की हर ज़िद पूरी ना करते हुए बच्चे को ये समझाना चाहिए कि जो ज़िद उसकी बेवजह होती है उसको कभी पूरा नहीं करना आपको, बल्कि उसको प्यार से समझाएँ कि ये चीज़ जो है आपके लिए नहीं ला सकती या ये चीज़ आपके लिए ज़रूरी नहीं है और ये हम आपके लिए नहीं ला कर देंगे। गलत बात पर बच्चे को टोकें। देखिए, बच्चे जो होते हैं जैसे जैसे बड़े होते हैं, चीज़ों को ज़्यादा समझते हैं, एक दूसरे को देखते हैं आस पड़ोस में, तो बच्चे उसी हिसाब से अपना अपने आप को चेंज करते रहते हैं। बढ़ते उम्र के साथ साथ बच्चों की जैसे बदमाशियाँ भी बढ़ जाती हैं, जैसे कि मारपीट करने लग जाते हैं बच्चे, गाली गलौज, बड़ों से बदतमीजी करने लग जाते हैं। तो ऐसी जो बच्चों की गलतियाँ होती हैं उन्हें बचपन में ही आपको रोक देना चाहिए, बच्चों को मना कर देना चाहिए कि ये चीज़ें सही नहीं है और ये चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए, ताकि आपका बच्चा जो है एक सही राह पर चल सके और बाद में आपको और आपके बच्चे को जो है पछताना ना पड़े। अपनी अपेक्षाएँ ना थोपें। देखिए, कुछ माता पिता ऐसे होते हैं जो अपनी अपेक्षाओं को बच्चे पर थोपते हैं। देखिए, कुछ माता पिता होते हैं जो अपनी पसंद को, जो उन्हें अच्छा लगता है वो चीज़ें बच्चों को करने के लिए, वो चीज़ें बच्चों को बोलते हैं। जैसे कि उन्होंने उनको इतने नंबर लेके आने हैं, डॉक्टर बनना है या फिर ये सब्जेक्ट लेने हैं आदि, ऐसी कई चीज़ें होती हैं जो बच्चे को ऊपर थोपी जाती है कि यही तुम्हें करना है। देखिए, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इससे जो आपके बच्चे जो तनावग्रस्त हो सकते हैं और उनका स्वाभाविक विकास बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। देखिए, बच्चा अपने साथ खुद की अपनी खूबियाँ लेकर आता है, उसको स्वाभाविक रूप से उनको बढ़ने दें। बच्चों के सामने अभद्र भाषा का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। बच्चे जो है नाजुक मन के होते हैं, उनके सामने आप जैसा व्यवहार करते हैं बच्चे भी वैसा ही सीखते हैं। अगर आप उनके सामने अच्छी भाषा बोलते हैं तो बच्चा भी वैसे ही बोलता है। अगर आप उसके सामने गुस्सा करते हैं तो बच्चा भी गुस्सा करना ही सीखेगा। सबसे पहले आपको खुद अपने ऊपर नियंत्रण करना है कि आपको सोच समझ कर बातें करनी है, सोच समझ कर रहना है, तो बच्चा भी आपको देखकर उसी तरह रहेगा। बच्चा भी आपको देखकर ही सीखेगा, आपको देखकर ही बोलेगा। अगर आप बच्चे को आप अगर आप आपस में एक दूसरे से आप कहकर बात करते हैं तो बच्चा भी वैसे ही बात करेगा। अगर आप घर में ऊँचे टोन में बात करते हैं तो बच्चा भी हमेशा ऊँची टोन में ही बात करेगा। तो आपको ये चीज़ें जो है अपने घर के माहौल को चेंज करना पड़ेगा। जैसा आप बच्चे से चाहते हैं आपको खुद भी वैसा ही बनने बनना पड़ेगा, जिससे कि बच आपका बच्चा जो है आपको देखकर वैसा ही बोले। देखिए, जो माहौल आपके घर का होगा ना, बच्चा भी धीरे धीरे वैसा ही बन जाएगा। तो ये थी कुछ ऐसी बातें जिससे कि आप अपने बच्चे की परवरिश अच्छे से कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।